पूंजी बाजार नियामक SEBI ने इन्वेस्टर्स के डीमैट अकाउंट में सिक्योरिटीज के डायरेक्ट भुगतान की प्रक्रिया को बनाने का अनिवार्य बनाने का फैसला लिया है। 14 अक्टूबर 2024 से क्लियरिंग कॉरपोरेशन के लिए डीमैट अकाउंट में सीधे सिक्योरिटीज को ट्रांसफर करना अनिवार्य होगा। वर्तमान व्यवस्था में क्लियरिंग कॉरपोरेशन सिक्योरिटीज के भुगतान को ब्रोकर के खाते में जमा करता है। इसके बाद ब्रोकर ग्राहकों को डीमैट अकाउंट में इन्हें जमा करते हैं। सर, इस फैसले से को समझा कैसे जाए और इसका असर क्या होगा, फायदा क्या होगा?
ये पिछले करीब छः महीने से आ, से इस फैसले पर SEBI विचार कर रही थी। होता यह था कि जब आप किसी ब्रोकर के जरिए कोई शेयर खरीदते थे और वो शेयर आ, जो डिपॉजिटरीज हैं उस ब्रोकर के अकाउंट में देती थी और ब्रोकर आपको ट्रांसफ़र करता था, तो इस बीच में उस स्टॉक के मिसयूज़ की संभावनाएं होती थी। उसे प्लेज किया जा सकता था, उसे ट्रेडिंग में इस्तेमाल किया जा सकता था और उसके अगेंस्ट लोन लिए जा सकते थे। और इस तरीके की शिकायतें SEBI के पास लगातार पहुंच रही थी। इसलिए पिछले साल ही SEBI ने इस नियम में बदलाव के संकेत दे दिए थे और एक कहा था कि अब ब्रोकर कहीं भी बीच में नहीं आएगा, ब्रोकर केवल सौदा कंप्लीट करेगा और इसके बाद जो स्टॉक्स का ट्रांसफर है वो सीधे शेयर धारक के खाते में किया जाएगा, ताकि ब्रोकर को बीच में उसके मिसयूज का, उसके दुरुपयोग का मौका ना मिले। और अब ये आ, सर्कुलर फाइनली जारी हो गया है और इसके आ, इसके बाद अब यदि आप किसी ब्रोकर से स्टॉक की डील कर रहे हैं या उसके जरिए खरीद या बिक्री कर रहे हैं तो आप ध्यान रखिए कि अब वो स्टॉक सीधे आपके डीमैट अकाउंट में, आपके पास आपके अकाउंट में आएगा, उसमें ब्रोकर की कोई भूमिका नहीं होगी।
सर, बेसिक सर्विस डीमैट अकाउंट की रकम बढ़ाने का भी एक प्रस्ताव है, ये अगर आता है तो इसका क्या असर होगा?
हाँ, बेसिक सर्विस डीमैट अकाउंट की जो रकम है, आ, है उसको उसको दो लाख रुपए से बढ़ा के दस लाख रुपए करने की बात है। जो अभी आप डीमैट अकाउंट जो लोग शेयर बाजार में ट्रेड करते हैं, हैं उन्हें पता होगा कि डीमैट अकाउंट में करीब करीब दो लाख रुपए तक की डेट सिक्योरिटीज़ मतलब डेट इंस्ट्रूमेंट्स और दो लाख रुपए की अदर यानी इक्विटी सिक्योरिटीज़ को रखा जा सकता है। आ, ये सीमा है, दो लाख रुपए की वैसे सीमा है, लेकिन दोनों को अलग अलग किया जा सकता है। इसे बढ़ाकर दस लाख रुपए करने की बात हो रही हो रही है। और इसकी वजह सिर्फ ये है कि रेगुलेटर SEBI ये चाहता है कि रिटेल पार्टिसिपेशन और ज़्यादा बढ़े, और अगर रिटेल निवेशक बड़े सौदे करना चाहते हैं और ज़्यादा स्टॉक्स डीमैट अकाउंट के जरिए खरीदना चाहते हैं तो उन्हें इस इसकी छूट मिले, और इसलिए जो थ्रेशोल्ड है, ये सीमा है, इसे बेसिक डीमैट सर्विस अकाउंट को जिसको बीएसडीए कहते हैं उसे बढ़ाने के लिए के, के, के प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है। रिटेल निवेशकों को इससे फ़ायदा होगा कि जो भी जो भी इस डीमैट अकाउंट के का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है या जिसकी इसकी का पैमाना है, मानदंड उसे पूरा करते हैं, वो और ज़्यादा स्टॉक्स खरीद सकेंगे और ट्रेडिंग में सक्रियता से भाग ले सकेंगे।
गैर बैंकिंग फाइनेंस कंपनियां यानी एनबीएफसी से कर्ज लेना महंगा हो सकता है। एनबीएफसी को बैंकों से मिलने वाली फंडिंग में कमी आई है। एनबीएफसी आपको जो कर्ज देती हैं दरअसल वो पीछे से बैंक से पैसा लेती हैं और उसमें अपना इंटरेस्ट रेट जोड़कर उसको थोड़ा हाई कर कर हमको कर्ज देती हैं। अब बैंक उनको पैसा नहीं दे रहे हैं, अपनी ज़रूरत के लिए ये कंपनियां महंगी दरों पर दूसरी जगह से कर्ज उठा रही हैं, जिस वजह से इन कंपनियों की कर्ज की लागत बढ़ गई। लागत बढ़ने से आगे भी ये कंपनियां महंगी दर पर कर्ज बांटेंगी। यही कारण है कि एनबीएफसी के कर्ज पहले के मुकाबले महंगे हो रहे हैं। सर, बात यह है कि ये पैसा मिल कहाँ से रहा है, बैंक नहीं तो फिर कौन?
आरबीआई ने पिछले आ, आ, साल ही इस बात पर सख्ती शुरू कर दी थी कि आ, जो प्रमुख बैंक हैं उनको नॉन बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को या शेडो बैंक्स को कर्ज देने में सख्ती करनी होगी। आपको पता है कि जो शेडो बैंक्स हैं और एनबीएफसी कंपनियां हैं उन लोगों को कर्ज देती हैं जिन्हें आमतौर पर बैंकों से कर्ज नहीं मिलता, जिनकी क्रेडिट प्रोफाइल अच्छी नहीं होती है, जिनके जिनके सिबिल स्कोर्स अच्छे नहीं होते। एनबीएफसी उसी का प्रीमियम वसूलती हैं और बैंक से पैसा लेकर आगे शेडो बैंकिंग के थ्रू इन इन ऐसे लोगों को देती हैं जिनके जिनको बैंक से कर्ज लेने लेने की की का अवसर नहीं मिलता है। हुआ ये कि जब रिजर्व बैंक ने पिछले साल अनसिक्योर्ड लोन्स पर, क्रेडिट कार्ड के अगेंस्ट फाइनेंस पर सख्ती शुरू की तो ये पता चला कि इसका एक बड़ा हिस्सा NBFCs के जरिए रूट हो रहा है जो इस तरीके के अनसिक्योर्ड और असुरक्षित कर्जों में जा रहा है। बैंकों से कि बैंकों का जो प्रमुख कर्ज का काम है उसमें पिछले एक साल के दौरान सबसे ज़्यादा ग्रोथ एनबीएफसी को कर्ज देने में आई। इसे आप बैंकों के स्तर पर लेजी बैंकिंग कह सकते हैं कि बैंकों के पास पूंजी उन्होंने NBFCs को दे दी, उन्होंने बेहतर मार्जिन पर पैसा उठाया और आगे दिया और उसके बाद उसका रिटर्न बैंकों को मिला। अब जब बैंकों ने सख्ती की, प्रोविजनिंग के नाम बढ़ाए, अनसिक्योर्ड लोन को लेकर नियम बदले, तो कर्ज पर ब्याज दरों में बढ़ोतरी हुई और उसका असर NBFCs के के कारोबार पर पड़ा। तो एनबीएफसी घूम गई म्यूचुअल फंड्स की तरफ। म्यूचुअल फंड्स के पास, म्यूचुअल फंड्स को इस बात की इजाजत है कि NBFCs को कर्ज दे सकते हैं, उनके बॉन्ड में निवेश कर सकते हैं, उनको शॉर्ट टर्म फंड्स भी अवेलेबल करा सकते हैं। भारत में म्यूचुअल फंड्स के पास ह्यूज कैश रिजर्व रहते हैं। तो जो ताज़ा आंकड़ा आया केयरएज की रिपोर्ट के हिसाब से, उसे पता चला कि अप्रैल 2024 तक दो हज़ार चौबीस में NBFCs को म्यूचुअल फंड की फंडिंग में करीब 30 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, दो लाख करोड़ रुपए से ऊपर पहुंच गया। यानी बैंकों ने अपने खिड़की के दरवाजे बंद किए या खिड़की सकरी की तो म्यूचुअल फंड से पैसा इनके पास पहुंचने लगा है।
आने लगा।
और यही चुनौती NBFCs के साथ इससे पहले भी आती रही है कि NBFCs को जब बैंक पैसा नहीं देते तो म्यूचुअल फंड्स के पास सरप्लस फंड जो पड़ा होता है तो उसमें निवेश के लिए जाता है। लेकिन इस समय जबकि कर ब्याज दरें ऊंची हैं, रिकवरी की, की चुनौतियां बैंकों के सामने हैं, तो खतरा यह है कि इसी तरीके की चुनौतियां NBFCs के सामने भी आने वाले समय में आएंगी।